नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। आज की डेट में सॉल्व करने वाले हैं हम पेपर, और ये जो पेपर है आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, electrician practical का पेपर है nd year का, और इसमें आपको टोटल मार्क देखने को मिल जाता है 250 का, और यहाँ पर आपको समय भी देखने को मिल जाते हैं, 8 घंटे का समय इसमें दिया जाएगा। और यहाँ पर बात करें कितना नंबर आपको लाना जरूरी होता है, तो ध्यान से आप सुनिएगा, 250 में कम से कम आपको 150 नंबर लाना जरूरी है, क्योंकि 150 नंबर इसका पासिंग मार्क रखा गया है, तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और इससे पहले मैंने कई पेपर सॉल्व किए और उस वीडियो को आप देखना चाहते हैं तो चैनल पे जाकर देख सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। और यदि आपका आज की डेट में एग्जाम हो रहा है और एग्जाम देने आप जा रहे हैं और पेपर आपका हार्ड आता है या किसी भी तरह का पेपर आता है, आप आंसर की प्राप्त करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप हमारे व्हाट्सएप के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं, जो कि व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से आप डायरेक्ट एडमिन से आप यहां पर अपना जो भी आपका पेपर है उसका फोटो खींचकर भेजिएगा और हम आपको सॉल्व करके दे देंगे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और क्वेश्चन से पहले आपको यहाँ पर एक लिखा हुआ नजर आ रहा होगा अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चन, जिसमें साथियों यहाँ पर कहा जा रहा है पहले क्वेश्चन में कि perform open circuit test and short circuit test on a single phase transformer and find out the various losses and efficiency on given load. कहने का मतलब यह है साथियों कि एकल चरण ट्रांसफार्मर पर ओपन सर्किट परीक्षण और शॉर्ट सर्किट परीक्षण करने की बात कही जा रही है। और शॉर्ट सर्किट परीक्षण के साथ आपको यहाँ पे जो प्रतिरोधक भार है उस पे भी यहाँ पर बात करें कि इसमें जो नुकसान है और जो दक्षता एफिशिएंसी की बात करें, जो दक्षता है उसका भी पता लगाइए। तो ये आपका पहला क्वेश्चन में कहा रहा है। दूसरा क्वेश्चन में यहाँ पर कहा जा रहा है और small residential house to be wire up with 3 lamp, 1 fan and 1 heater with PVC wiring system, draw the wiring diagram and make list of material required. कहने का मतलब यह है कि इसमें कहा जा रहा है कि एक छोटे आवासीय घर को 3 लैंप और एक पंखा और एक हीटर, आप यहाँ पर ध्यान से पढ़िएगा, 3 लैंप 1 फैन और यहाँ पर 1 हीटर लिखा गया है। तो इसके साथ पीवीसी वायरिंग की भी बात करें कि पीवीसी वायरिंग सिस्टम से सुसज्जित किया जाना है और वायरिंग आरेख ब-, आरेख बनाए और आवश्यक सामग्री की सूची भी आपको बनाने के लिए कहा जा रहा है। ये आपका दूसरा क्वेश्चन हो गया। तीसरे क्वेश्चन की बात करें साथियों तो तीसरे क्वेश्चन में यहाँ पर कहा जा रहा है कि to perform load test on a given 3 phase induction motor and draw various curve. तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि किसी, इसमें किसी भी दिए गए थ्री चरण इंडक्शन मोटर पर लोड परीक्षण करना और विभिन्न वक्र बनाना, तो इसका भी आपको प्रयोग करना पड़ेगा। तो चलिए इसको हम सब कुछ आपको बताते हैं क्रम वाइज कैसे आप प्रयोग लिख पाएंगे और इनका आंसर की क्या होने वाला है। तो सबसे पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन में आपका साथियों जो पहला हेडिंग रहेगा आप ध्यान से देखिएगा, उद्देश्य का हेडिंग रहेगा और इसमें आपको लिखना है सिंगल फेज ट्रांसफार्मर के लोड विशेषताओं का अध्ययन करना तथा उसकी दक्षता और एवं वोल्टेज रेगुलेशन की गणना करना। और यहाँ पर आपको जो फिगर है कुछ इस प्रकार बनाना पड़ेगा यदि आप एग्जाम देने जा रहे हैं और ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो। इसके बाद साथियों आपको अगला हेडिंग यहाँ पर देना पड़ेगा जिसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें आपको लिखना है आवश्यक उपकरण और सामग्री, और इसमें आवश्यक साधन और उपकरण में जो भी यहाँ पर दिया गया सब कुछ आपको एक ही हेडिंग के नीचे आपको लिख देना है, अलग-अलग आपको हेडिंग दागने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आवश्यक में आप उपकरण और सामग्री में आप लिखेंगे कच्चा माल, कनेक्टिंग वायर, टेस्टिंग लैंप और प्लायर, कनेक्टर पेचकस, वोल्ट मीटर एमआई टाइप और यहाँ पर आईसीडीपी स्विच और यहाँ पर पेचकस, electrician चाकू, एमीटर एमआई टाइप और यहाँ पर ट्रांसफार्मर की भी ज़रूरत होती है क्योंकि ये सिंगल फेज ट्रांसफार्मर पे यहाँ पर प्रयोग करने के लिए कहा जा रहा है, तो ये सभी चीज़ें आपको लिखना पड़ेगा। इसके बाद सिद्धांत की बात करें तो सिद्धांत में इसका जो सूत्र क्रिएट होता है वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, आउटपुट अपान इनपुट के अंतर्गत, तो ये आप लिख दीजिएगा, अन्यथा छोड़ भी देंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं। वैसे आप केवल डायरेक्ट आप इसका सूत्र लिख दीजिएगा, आपको नंबर मिल जाएगा। इसके बाद साथियों आपका अगला हेडिंग जो इसमें बनता है वो आपका विधि का, या आप इसको कार्यविधि भी लिख सकते हैं, जिसमें आपको लिखना है कि कनेक्शन करके परिपथ तैयार कर लें, परंतु लोड स्विच की आप रखें, नो लोड की स्थिति में वी पी, वी ए और तथा वी एस की नीचे आप देखिए इसमें आपको इतना ही दिया गया है। तो इसमें आपको जो आपको करना है यहाँ पर विधि लिखकर और नीचे आपको एक हेडिंग और भी दागना है जो कि परिणाम का हेडिंग रहेगा। किसका रहेगा? परिणाम का हेडिंग रहेगा और उसमें आपको लिखना है ये जो प्रयोग है हमने सफलतापूर्वक किया। इसमें जो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट रहता है साथियों वो आपका यही रहता है। यहाँ पर आप फिगर देख सकते हैं, बाकी आप यहाँ पर कार्यविधि में यहाँ से लिखिएगा, ठीक है। यहाँ पर जो सिद्धांत इसका दिया गया है मेन इसका प्रयोग जो है यही आपका है, जो कि ये आपका सिंगल फेज से पूछा गया तो और इसका ट्रांसफार्मर में जो कि ओपन सर्किट परीक्षण, तो ये आपका जो है यहाँ पर ज़्यादातर इंपॉर्टेंट इसका ये आपका यही है। सिद्धांत आप लिखिए या कार्यविधि लिखिए एक ही बात है, तो आपको ये जो है काफ़ी ज़रूरी है इसको लिखना। इसके बाद साथियों दूसरे क्वेश्चन को देखिए। दूसरा क्वेश्चन इसमें यहाँ पर कहा जा रहा है कि असमान residential house to be wire up with three lamp one fan and one heater with PVC wiring system, draw the Wiring diagram and make list material required. कहने का मतलब यहाँ पर यह है साथियों, इसमें ये पूछा जा रहा है कि एक छोटे आवासीय घर को तीन लैंप के साथ पंखा और हीटर और जो पीवीसी वायरिंग है उसे से, उस सिस्टम से सुसज्जित करने की बात कहा जा रहा है और वायरिंग आरेख बनाने के लिए कहा रहा है। दरअसल आपको बता दें कि इस क्वेश्चन को मैंने दो बुक में ढूंढा, जो कि मेरे पास दो ही बुक है और उसमें ढूंढा ये क्वेश्चन मुझे मिला नहीं। आपके पास कोई अलग बुक होगी तो आप ज़रूर देखिएगा, उसमें यदि मिल जाता है तो इस क्वेश्चन को आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिखाते हैं, जिसमें पूछा जा रहा है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसमें साथियों पूछा जा रहा है कि to perform load test on a given three phase induction motor and draw various curve. तो यहाँ पर इसमें ये पूछा जा रहा है कि तीन जो चरण इंडक्शन मोटर है उस पर लोड परीक्षण करने के लिए यहाँ पर कहा जा रहा है वक्र बनाना। तो इसको भी सॉल्व कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। तो क्वेश्चन नंबर तीन का यहाँ पर आंसर आपके सामने, जिसमें यहाँ पर है थ्री फेज ट्रांसफार्मर का आउटपुट तथा इनपुट ज्ञात करना और लोड विशेषताओं एवं एफिशिएंसी ज्ञात करने का अभ्यास करना, जिसमें आपको प्राइमरी साइड का जो फिगर है कुछ इस प्रकार बनाना पड़ेगा और सेकेंडरी साइड का जो आपका फिगर है कुछ इस प्रकार बनाना पड़ेगा। और इसके बाद आप सामग्री में लिखेंगे, जो कि इसमें आपका पूछा गया थ्री फेज से, तो सबसे पहले सामग्री में आपको थ्री फेज टेस्टिंग लैंप की जरूरत पड़ेगी। इसके बाद पीवीसी तार की जरूरत पड़ेगी, फ्यूज तार और इसमें टेप रोल की भी जरूरत पड़ेगी। उपकरण और यहाँ पर औजार में आपको प्लायर की ज़रूरत पड़ेगी, पेचकस की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद यहाँ पर साथियों जो कनेक्टर पेचकस होता है उसकी भी ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद वोल्ट मीटर हो गया, electrician चाकू हो गया, एमीटर हो गया, आईसीडीपी स्विच हो गया और ये यहाँ पर ट्रांसफार्मर की भी ज़रूरत पड़ेगी, इसको ध्यान रखिएगा। बाकी इसका इनपुट और आउटपुट दिखाना चाहते हैं तो आपको इस प्रकार कुछ दिखाना पड़ेगा। अब यहाँ पर विधि आते हैं, या आप इसको विधि लिखें या कार्य विधि लिखें, दोनों एक ही बात है, और या सिद्धांत भी आप लिख सकते हैं। तो इसमें आपका क्या होता है, जैसे कि आपने प्रयोग किया तो प्रयोग को आपने किया, कैसे किया, ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पर लिखनी होती है कार्य विधि में कि आपने कैसे प्रयोग किया, तो वो सभी चीज़ें आपको स्टेप बाय स्टेप इसमें लिखनी होती है और कोई भी इसमें बात नहीं होता है। इसके बाद आपका अगला हेडिंग जो आपका रहेगा साथियों सावधानियां रहेगा, जिसमें आपको लिखना है जोड़ करने से पहले अर्थ लीकेज तथा इंसुलेशन प्रतिरोध टेस्ट करना चाहिए। और यहाँ पर दूसरी बात में कहा जा रहा है कि यदि मोटरों से शून्य त्रुटि हो तो उसका समाधान कर लेना चाहिए। और चौथे नंबर में कहा जा रहा है कि थ्री फेज भिन्न भिन्न लोड कस कम से कम अधिक लगाना चाहिए। तो ये आपका हो जाएगा साथियों सावधानियां में। तो कुछ इस तरह आपको प्रयोग लिखना है और ये आपका 250 नंबर का है। और ध्यान रखिएगा साथियों, इसमें आप दूसरा क्वेश्चन देख लीजिएगा जो कि मेरे पास बुक नहीं था इसलिए मैं आपको बता नहीं पाया, लेकिन आप एक बार ज़रूर इसको देख लीजिएगा।